Easy go.
Hello and welcome to all the viewers on our YouTube channel Biker Score Sheet. So आज हम जिन दो बाइकों का कंपैरिजन करने वाले हैं, ये दोनों बाइकें कभी एक ही साथ काम किया करती थी। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ hero और honda की। तो हमारे पास जो आज जो बाइक है वो है hero की Xtreme 160 R B S six version में दोनों ही बाइक है, मैं आपको बता दूँ पहले ही। और दूसरी हमारे पास है honda की X blade B S six दो हज़ार इक्कीस मॉडल। सो इससे पहले कि हम दोनों बाइक को कंपेयर करें, उससे पहले हम चेक कर लेते हैं कुछ सिनेमेटिक्स जो कि मैंने ली है। सो स्टार्ट करता हूँ अपने इस वीडियो को। बेसिकली मैं कभी भी किसी बाइक की डिज़ाइनिंग या स्टाइलिंग या लुक्स की बात नहीं करता, बट इन दोनों बाइक के कंपैरिजन में एक बात ज़रूर बताना चाहूँगा कि अगर हम बात करें कॉम्पैक्टनेस की, कि कितनी कॉम्पैक्ट है दोनों में से गाड़ियाँ, कौन सी ज़्यादा अच्छी कॉम्पैक्ट है, तो उसमें डेफिनेटली honda की X Blade looks much more sharper and much more compact as compare to Hero Xtreme 160 R. ऐसा नहीं है कि hero एक्सट्रीम कॉम्पैक्ट नहीं लगती है, पर कंपेरेटिवली एक्स ब्लेड ज़्यादा कॉम्पैक्ट दिखती है।
फर्दर मैं बताना चाहूँगा कि hero की व्हील बेस कम होने की वजह से इसका जो टर्निंग रेडियस है वो भी कम है, और साथ ही साथ hero की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो एक्स ब्लेड से ज़्यादा है।
Also the weight of Hero Xtreme is something like three to four K Gs less than the Honda X Blade. Talking about the seat height, the seat height of the Hero Xtreme is 790 millimeters, whereas that of uh, X-Blade is 795 millimeters. And this under seat grab rail of the Hero Xtreme adds to the beauty of this bike. Whereas अगर हम X-Blade की बात करें तो you can see ये कार्बन फिनिश जो इनके टैंक पे है, टैंक के साथ साथ ही ये कार्बन फिनिश का जो पोर्शन है वो आपके मीटर कंसोल के पास है।
और साथ ही साथ ये जो साइड पैनल है जहाँ पर 160 लिखी हुई है, यहाँ पर भी आपको देखने को मिलता है, जिससे इसकी ब्यूटी बढ़ जाती है और ज़्यादा। अगर हम बात करें स्विच पैनल्स की, उनकी भी क्वालिटी दोनों ही बाइक की ऑप्टिमम है, अच्छी है। किसी बाइक की अच्छी या बुरी नहीं, दोनों ही अच्छी हैं। बट डेफिनेटली पर्सनली अगर मैं बताऊँ तो मुझे hero की ये जो एग्जॉस्ट है ये ज़्यादा ब्यूटीफुल लगती है as compare to that of Honda X Blade. अगर बात करें दोनों बाइक के इंजन की तो दोनों ही बाइक की जो इंजन कैपेसिटी वो ऑलमोस्ट सिमिलर ही है, दोनों ही 163 सीसी के आसपास की है। जो डिफरेंस आता है वो पावर आउटपुट में आता है। आपकी honda एक्स ब्लेड में जो मैक्सिमम पावर आउटपुट है वो 13.8 bhp की रहती है। वहीं पर आपको hero में जो मैक्सिमम पावर पावर आउटपुट मिलता है वो मिलता है 15.2 bhp का। बट वहीं पर अगर टॉर्क की बात करें तो टॉर्क में थोड़ा ड्रॉप है। जो hero एक्सट्रीम है वो 14 न्यूटन न्यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करती है, पर जो honda एक्स ब्लेड है वो 14.7 न्यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करती है। So we can say that there is no much difference in the power output of both the motorcycles. Further दोनों ही बाइक में आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिलता है, मल्टीप्लेट वेट क्लच मिलता है, साथ ही साथ दोनों ही फ्यूल इंजेक्शन लगा हुआ है और दोनों ही B S six compliant engine है और दोनों ही बाइक में एयर कूलिंग की ही फैसिलिटी दी गई है। साथ ही साथ दोनों ही टू वी बाइक है। सो अगर हम इंजन की बात करें तो ऑन पेपर या फिर अगर आप ड्राइव भी करते हैं दोनों ही पॉइंट पे आपको कोई भी ज़्यादा डिफरेंस दोनों बाइक में नहीं मिलेगा। कई बार मुझे कमेंट सेक्शन में पूछा जाता है कि दोनों में से कौन सी बाइक का मेंटेनेंस कॉस्ट ज़्यादा है, तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप लॉन्ग टर्म पे देखेंगे तो hero की मेंटेनेंस कॉस्ट ज़्यादा हो जाती है, पर अगर आप एक या दो साल की बात करें तो इनिशियली दोनों का ही मेंटेनेंस कॉस्ट ऑलमोस्ट सिमिलर है, कोई डिफरेंस। बट यहाँ पे एक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि आपको hero एक्सट्रीम में side stand engine kill switch मिलता है, जो कि honda एक्स ब्लेड में अभी तक प्रोवाइड नहीं किया गया है। सो अब सुन लेते हैं दोनों ही बाइक के एग्जॉस्ट नोट को।
Now let's check the electrical system of both the bikes. सबसे पहले बात करेंगे जो लाइटिंग सेटअप है उसकी। अगर आप दोनों ही बाइक्स में देखेंगे ना तो आपको मिलेगा दोनों ही बाइक में हेडलैम्प या फिर जो टेल लाइट है वो आपको मिलेगा एलईडी सेटअप में ही मिलेगा। बट जो डिफरेंस आती है वो आती है कि आपको hero के एक्सट्रीम में जो टर्न जो इंडिकेटर्स हैं वो आपको मिलेंगे एलईडी में, लेकिन वहीं पर एक्स ब्लेड में अभी भी बल्ब इंडिकेटर्स ही दिए जा रहे हैं। साथ ही साथ दोनों ही में आपको मिलेंगे हज़ार्ड लाइट का एक डेडिकेटेड स्विच, जो कि मुझे बहुत ही अच्छा लगता है किसी बाइक में।
फर्दर अगर हम बात करते हैं दोनों ही बाइक की इंस्ट्रूमेंट कंसोल के बारे में, यहाँ पर आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिफरेंस आपको दिखेगा। दोनों ही ऑलमोस्ट जितने भी जो इन्फॉर्मेशन होती है बेसिक इन्फॉर्मेशन जैसे ट्रिप मीटर या ऑडोमीटर या फिर डिजिटल क्लॉक, टेकोमीटर, स्पीडोमीटर या ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करती है। बट आपको honda एक्स ब्लेड में मिलता है एक एडिशनल फीचर जो कि है गियर पोजीशन इंडिकेटर, जो कि आपको hero एक्सट्रीम में नहीं मिलता।
बट आपको Hero एक्सट्रीम में एक्स्ट्रा फीचर क्या मिलता है? आपको मिलता है साइड स्टैंड, जो किल स्विच है उसका इंडिकेटर आपको यहाँ पे मिलता है। अगर आपकी साइड स्टैंड लगी रहेगी तो वो आपको जो लाइट है वो ग्लो करता रहेगा। और अगर इन दोनों के मीटर कंसोल की डिज़ाइनिंग की बात की जाए तो आपको एक्सट्रीम में मिलता है एक सिंगल सेटअप मिलता है, एक सिंपल सी स्क्रीन है, एलसीडी की स्क्रीन है हालांकि ये, और एक ही स्क्रीन पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। बट अगर हम देखते हैं, चेक करते हैं हमारे Honda एक्स ब्लेड को, तो उसमें आपको ड्यूल सेटअप जैसा कुछ मिलता है कि ऊपर आपको सिर्फ टैकोमीटर मिलता है और नीचे वाले पोर्शन में आपको बाकी सारी इन्फॉर्मेशन जैसे कि स्पीडोमीटर, गियर पोजीशन इंडिकेटर, ये सारी चीज़ें मिलती है। इसके अलावा और भी जितने भी टेल टेल लाइट्स हैं वो आपको दोनों में मिलते हैं। साथ ही साथ इंजन माल फंक्शन, टर्न इंडिकेटर, सारी फैसिलिटीज़ आपको दोनों ही बाइक में मिलती हैं। बस डिफरेंस एक ही चीज़ है, वो ये है कि आपको एक्स ब्लेड में मिलता है गियर पोजीशन इंडिकेटर, पर आपको Hero एक्सट्रीम में नहीं मिलता है। और अब हम बात कर लेते हैं दोनों ही बाइक्स की ब्रेकिंग और टायर का जो सेटअप है उसके बारे में बात कर लेते हैं। दोनों में आपको सिंगल चैनल एबीएस मिलता है, ड्यूल डिस्क, सिंगल डिस्क दोनों के ही आपको ऑप्शंस, वेरिएशंस दोनों ही अवेलेबल है दोनों ही बाइक में। दोनों ही बाइक में मिलता है alloy wheels plus tubeless tyre. So अगर हम यहाँ पे बात करते हैं डिस्क की साइज़ की, तो दोनों ही बाइक्स में चाहे वो फ्रंट डिस्क की बात करें चाहे रियर डिस्क की बात करें, सेम साइज़ का आपको डिस्क मिलते हैं। फ्रंट में आपको 276 एम एम के मिलते हैं, रियर में आपको 220 एम एम के डिस्क मिलते हैं। Further in both the bikes you get petal disc. So braking system में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस सिर्फ बहुत ही माइनर सा है, वो है कैलिपर्स का। अगर आप एक्स ब्लेड में देखेंगे तो आपको वहाँ पर स्टैंडर्ड दिखेगा, निसन के कैलिपर्स लगाए गए हैं। पर वही Hero एक्सट्रीम में जो आप चेक करेंगे तो वहाँ पर कोई भी ब्रांडिंग नहीं की गई है कि कौन सी कंपनी के कैलिपर्स लगे हुए हैं। फीडबैक की भी मैं बात करूँ तो ब्रेकिंग में फीडबैक मुझे थोड़ा सा बेटर लगता है एक्स ब्लेड का as compare to Hero Xtreme. तो अब बात करते हैं हम दोनों बाइक्स की टायर के बारे में। जो टायर सेक्शन है दोनों ही बाइक में, चाहे वो फ्रंट में हो चाहे रियर में हो, आपको 17 इंच के ही टायर मिलेंगे। और जो सेक्शन है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। हालांकि रियर का जो दोनों ही बाइक है, उन दोनों ही बाइक में रियर का जो टायर है वो सेम सेक्शन का है, 130 बाई 70 का है। बट जब हम फ्रंट में चेक करते हैं तो आपको दिखेगा कि एक्स ब्लेड में आपको थोड़े से पतले टायर मिलते हैं। जो साइज़ रहेगा उसका वो रहेगा 80 बाई 100 सेक्शन का, पर वहीं पर अगर आप Hero एक्सट्रीम में चेक करेंगे तो वो आपको मिलेगा 100 बाई 80 का। सो अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं दोनों ही बाइक्स के राइडिंग एर्गोनॉमिक्स की। पहले हम बात करते हैं Hero की एक्सट्रीम की। इसकी सीट हाइट अराउंड 790 एम एम है। छोटे अगर आपकी हाइट कम भी है तो भी आप इसको बड़े आराम से संभाल सकते हैं, बड़े आराम से चला सकते हैं। Hero अगर मैं Honda एक्स ब्लेड की बात करूँ तो उसकी भी जो सीट हाइट वो बहुत ज़्यादा नहीं है, वो 795 एम की है, तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है दोनों के बीच में। अगर मैं सीट की कुशनिंग की बात करूँ तो दोनों में ही कुशनिंग इक्वल जैसा है, थोड़ा सॉफ्ट है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है। बट ये जो थोड़ा सा डिफरेंस मुझे लगा वो इसमें लगा कि Hero एक्सट्रीम की जो हैंडल है ना वो थोड़ी ज़्यादा ऊपर है।
तो राइडिंग कंफर्ट ज़्यादा बेटर है। बट अगर आप एक्स ब्लेड में देखेंगे ना तो हैंडल उसका थोड़ा सा नीचे है as compare to Hero Xtreme, तो राइडिंग पोजीशन जो बनती है ना वो थोड़ी एग्रेसिव बनती है as compare to Hero Xtreme. अब अगर बात करें हम दोनों ही बाइक्स की सीट की साइज़ की, तो चाहे वो एक्स ब्लेड हो चाहे हीरो हो, दोनों में आपको राइडर और पिलियन दोनों के लिए काफ़ी स्पेस आपको मिलता है। थोड़ा सा ज़्यादा आपको एक्स ब्लेड में मिलेगा, बहुत माइनर सा थोड़ा सा ज़्यादा। साथ ही साथ लेग भी, लेग स्पेस भी दोनों ही बाइक में काफ़ी है। आप जब भी अगर लंबे टाइम तक भी चलाएंगे तो आपको कभी अनकंफर्टेबल फील नहीं होगा। जो टैंक के श्राउड्स हैं उसके साथ दोनों ही बाइक में आपकी जो नीज रहती है वो अच्छे से टक इन हो जाती है, तो हाई स्पीड पे भी स्टेबिलिटी बनी रहती है जब आप बाइक को चलाते हैं। So finally let's talk about the suspension setup of both the bikes. अगर हम दोनों बाइक की बात करें तो आपको फ्रंट में मिलता है टेलीस्कोपिक फ्रंट फोक्स और रियर में मिलता है आपको मोनोशॉक एडजस्टेबल, अ, सस्पेंशन आपको मिलता है।
दोनों ही बाइक के अगर सस्पेंशन की फीडबैक की बात करें तो ये स्टिफर साइड पे सेट है। जो डिफरेंस है ना वो सिर्फ एक है कि आपको honda एक्स ब्लेड में आपको मिलेगा फ्रंट सस्पेंशन में फोक प्रोटेक्टर मिलेगा, जो कि हीरो एक्सट्रीम में नहीं मिलता है।
वहीं पे आपको हीरो एक्सट्रीम में जो फ्रंट सस्पेंशन मिलता है उसकी ना डाया थर्टी सेवन एम एम है। honda की एक्स ब्लेड की डाया क्या है वो कभी honda रिवील नहीं करती है, बट जब हम इसको मैच करते हैं ना तो डेफिनेटली honda एक्स ब्लेड थोड़ी पतली दिखती है as compare to Hero Xtreme. So this was a complete comparison between both these bikes. हमने पूरी कोशिश की कि जितने भी पॉइंट्स हो सकते हैं हम सभी को कवर करें, बट स्टिल अगर आपके दिमाग में कोई भी कन्फ्यूजन है दोनों बाइक को लेकर या कोई भी और भी क्वेश्चन है आपके, you can ask me that in the comment section. इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक कर दीजिए। Also you can follow me in my Instagram I D, Instagram I D जो यहाँ नीचे आपको शो कर रहा होगा, ये दिख रहा होगा। So once again thank you so much for watching this video. जय हिंद।